Hello friends, Tax Filing School के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम आपको अभी तुरंत कर लेना है। भले आपने ITR फाइल किया हो या ना किया हो, आपको जाना है income tax portal पर लॉगिन कर लेना है, AIS पर आपको क्लिक करना है और AIS के सारे इंफॉर्मेशन आपको चेक कर लेने हैं। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि हमने तो ऑलरेडी चेक किया था, उसके बाद ही फाइल किया हुआ था। ध्यान दीजिएगा, AIS काफ़ी लेट अपडेट हुआ है इस बार। काफ़ी लोगों का जो ट्रांजैक्शन है वो देर से रिपोर्ट किया गया है, तो हो सकता है आपने जब फाइल किया तो इन्फॉर्मेशन दिखाई नहीं दे रहा था करेक्टली, और जब आपने ITR फाइल कर दिया तो उसके बाद भी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन ऐड हुआ हो, जिसकी वजह से mismatch हो रहा है। आपने जो ITR फाइल किया था और जो AIS है उसमें mismatch हो रहा है, और इससे रिलेटेड बहुत सारे sms अब भेजे भी जा रहे हैं। लेकिन समस्या यहाँ पर क्या है? समस्या ये है कि 31 December को ही आखिरी तारीख है रिटर्न को रिवाइज करने का, belated return फाइल करने का। तो आपने अगर ITR फाइल कर दिया हुआ है तो भी आप एक बार AIS अपना जरूर चेक कर लीजिएगा। मान लीजिए कुछ इसमें से रॉन्ग है, एडिशनल इनकम है, कोई हैवी ट्रांजैक्शन है, तो उसको आप दोबारा ITR को रिवाइज करके रिपोर्ट कर सकते हो। लेकिन 31 December के बाद आप ITR को रिवाइज नहीं कर सकते हो। अपडेटेड रिटर्न अगर फाइल करोगे भी तो वहां पर आपको लेट फीस प्लस इंटरेस्ट भी ज़्यादा लगेगा। उसके अलावा मान लो यहाँ पर आपका इनकम थोड़ा सा बढ़ गया, उसके साथ साथ टीडीएस भी बढ़ा है, तो 31 December के पहले आप टीडीएस को क्लेम भी कर सकते हो, लेकिन 31 December के बाद टीडीएस क्लेम भी नहीं कर सकते हो। तो एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा अपना AIS, कुछ भी यहाँ पर अगर ट्रांजैक्शन अलग दिखाई दे रहा है और उसके लिए अगर आपको ITR फाइल करना है दोबारा तो कर सकते हो 31 December से पहले। और मान लो कि आपने ITR फाइल ही नहीं किया हुआ है तो भी आपको AIS चेक कर लेना है। कोई भी यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन है, कोई हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन है, तो उसके लिए आपको ITR फाइल कर देना है। ध्यान दीजिएगा, अभी आप नील ITR फाइल कर सकते हो अगर आपका इनकम 2.5 लाख से कम है, कोई भी आपको income tax नहीं लगेगा, लेट फीस नहीं लगेगा। बट 31 December के बाद आप नील रिटर्न भी फाइल नहीं कर सकते हो। तब आपको या तो लेट फीस भरना ही भरना है, या तो कोई टैक्स लायबिलिटी होगा, उसके साथ साथ आपको इंटरेस्ट भी लगेगा, तभी आप ITR फाइल कर पाओगे। उसके अलावा बहुत सारे ऐसे लॉसेज हैं जिनको आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते हो 31 December के बाद, टीडीएस क्लेम नहीं कर सकते हो आप 31 December के बाद। तो इन सब चीजों का आप ध्यान रखिएगा। अगर आप हर साल ITR फाइल करते हो भले ही नील, तो आप 31 December से पहले ही भर दीजिए। अब ITR फाइल किया हो आपने या ना किया हो, AIS आप जरूर चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर देख लीजिएगा कि कोई ऐसा ट्रांजैक्शन तो नहीं है जिसकी वजह से आपको नोटिस आ सकता है फ्यूचर में, क्योंकि काफ़ी लोगों को sms आ रहा है mismatch का, काफ़ी लोगों को आ रहा है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखकर आप ये वाला काम जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।